दोस्तों नमस्कार, Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों अब एक ऐसी कंपनी मार्केट में सामने आई है जो कल से TRADING बंद करने जा रही है, बीएसई एनएसई दोनों पे ये न्यूज़ पब्लिक हो चुकी है। मतलब दोस्तों इसके SHARE HOLDER बहुत बुरी तरीके से फंस गए हैं, ठीक है। इसके investor, stake investor, SHARE HOLDER जो भी वो आप सब बुरी तरीके से फंस चुके हैं। ये कौन सी कंपनी है, मार्केट में किस प्रकार से काम करती थी, इसका पहले का प्राइस क्या है, आपका प्राइस क्या है, ये सब हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो दोस्तों चलिए फटाक से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूँगा, अगर आप लोगों ने हमारे Profit guru channel को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों ऐप स्टॉक, ANGEL BROKING और एलाइस ब्लू का लिंक दिया है, वहाँ पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty, bank Nifty stock option में भरपूर TRADING करिए। तो चलिए दोस्तों हम चलते हैं सबसे पहले उस शेयर का प्राइस देखने। तो यहां पर आप देख सकते हो इस न्यूज़ के कारण दोस्तों स्टॉक में 10% का लोअर सर्किट भी हमें देखने को मिला है। लास्ट पाँच दिन में स्टॉक में 19% की गिरावट है। लास्ट एक महीने में स्टॉक में 10% की तेजी आई थी। मतलब दोस्तों ये तेजी में ना बहुत सारे इन्वेस्टर फंसे होंगे। लास्ट छः महीने में स्टॉक में सत्तावन परसेंट की गिरावट है दोस्तों। लास्ट एक साल में अगर आप देखेंगे ना तो स्टॉक देखिए कहाँ से कहाँ गिरना चालू हुआ था, ठीक है। ये तेजी में भी बहुत सारे ट्रेडर्स फंसे होंगे। लास्ट पाँच साल पहले आप अगर देखें ना तो स्टॉक देखिए लगभग छः सौ साढ़े छः सौ रुपये पे ट्रेड कर रहा था और ओवरऑल का परफॉर्मेंस देखेंगे तो आप देख सकते हो कंपनी का जो स्टॉक का प्राइस है दोस्तों लगभग सात सौ रुपये के करीब दोस्तों परफॉर्मेंस दिखा रहा था अपना। लेकिन ऐसा क्या हुआ कि दोस्तों आज स्टॉक में TRADING ही बंद करना पड़ रही है। तो दोस्तों बहुत बड़ा यहाँ पर मसला आया है सामने। तो चलिए देखते हैं उस न्यूज़ को अब। तो दोस्तों जो कंपनी है वो कंपनी है DHFL, ठीक है। DHFL stock में लगाया है पैसा तो आपके लिए जरूरी खबर, 14 जून से बंद होगी TRADING, जाने पूरा मामला। ये अपडेशन आप देख सकते हो आज मॉर्निंग का ही देखने को मिल रहा है। नीचे अगर डिटेल्स में पूरी न्यूज़ को जानते हैं तो Dewan housing finance corporation limited के स्टॉक में पैसे लगाने वालों के लिए जरूरी खबर, इसके शेयर में 14 जून 2021 से TRADING बंद होगी। खबर के मुताबिक बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कंपनी के शेयर की TRADING सस्पेंड करने जा रहा है। दोनों ने दोनों ने इस बारे में सर्कुलर भी जारी कर दिया है। इस स्टॉक की क्लोजिंग प्राइस 11 जून 2021 को मानी जाने वाली है दोस्तों। तो अब आप देख सकते हो जो DHFL का स्टॉक है जिसमें दोस्तों बहुत बड़ा फ्रॉड हुआ था, उस फ्रॉड के कारण दोस्तों स्टॉक एक ही दिन में 200 पॉइंट टूट गया था। कितना? 200 पॉइंट गिर गया था दोस्तों, लगभग 2018 की ये बात है, ठीक है। अगर मैं बात करता हूं इक्विटी शेयर की लिस्टिंग की बात, ठीक है, इस सर्कुलर में कहा गया कि, कि DHFL ने 8 जून 2021 को एक अनाउंसमेंट में एक्सचेंज को ए, एनसीएलटी की मुंबई बेंच की तरफ से रिजोल्यूशन प्लान के अप्रूवल को लेकर जानकारी शेयर की थी। इसमें कंपनी की इक्विटी शेयर की डीलिस्टिंग की बात कही गई थी। कहा गया है कि एनसीएलटी की तरफ से अप्रूव की, किया गया है रिजोल्यूशन प्लान डीएचएफएल के लिए पिरामल ग्रुप की ओ, की एक और सफल बोली देखने को मिल रही। तो मतलब दोस्तों जो पिरामल है, ठीक है, पिरामल इंटरप्राइजेशन, उसका भी STOCK MARKET में लिस्ट है। अब उसने दोस्तों दिवालिया घोषित इस कंपनी को खरीद लिया है, ठीक है। तो उसने खरीद लिया तो पिरामल ग्रुप के ऊपर है दोस्तों कि डीएचएफएल स्टॉक को अब मार्केट में छोड़ें या दोस्तों उसको डीलिस्ट करवा दे। तो जहां तक है दोस्तों उसने एनसीएलटी से अप्रूवल ले लिया है कि डीएचएफएल स्टॉक को वो मार्केट से डीलिस्ट करवाने वाले हैं। तो मतलब दोस्तों यहां पर अगर माने तो ये स्टॉक अगर डीलिस्ट होता है मार्केट में तो दोस्तों बिल्कुल भी इसके SHARE HOLDER को कुछ भी नहीं मिलेगा, क्योंकि दोस्तों ये एक लॉस मेकिंग कंपनी है। अगर पिरामल ग्रुप की सफल बोली की बात करें तो डीएचएफएल के लिए पिरामल ग्रुप की सफल बोली में एनसीएलटी की तरफ से अप्रूव की गई स्कीम में डीएचएफएल के शेयर के लिए जीरो प्राइस की बात की गई है। यहाँ पर आप देख सकते हो जीरो प्राइस की बात की गई है। इसके बावजूद स्टॉक में कारोबार करने की इजाज़त दी गई। बीएसई और एनएसई सर्कुलर में कहा गया कि डीएचएफएल ने 9 जून को कहा कि India, India economy and bankers bank board of India, ठीक है, कॉरपोरेट के लिए दिवालिया सा-, समाधान प्रक्रिया, मतलब उसको ये कहते हैं, के तहत नियुक्त, नियुक्त रिजेक्ट वैल्यू की तरफ से अनुमति कंपनी की लिक्विडिटी वैल्यू के मुताबिक इक्विटी शेयर में के लिए कोई मूल्य नहीं था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, मतलब जो मसला था वो 9 जून को ही पूरा हल हो चुका था, ठीक है। पूरा जो मसला था दोस्तों वो डीएचएफएल के तरफ से था। तो डीएचएफएल ने बिल्कुल, मतलब यहाँ पर जो पिरामल ग्रुप है उसने बिल्कुल भी बोल दिया था कि डीएचएफएल के शेयर, शेयरों के लिए जीरो प्राइस की बात की गई है, ठीक है। मतलब यहाँ पर आप देख सकते हो जो कंपनी है बस उसको ही खरीदा गया है। नीचे अगर हम देखें तो इसके आगे कंपनी यह भी बताया कि रेजुलेशन प्लान के अप्रूवल का लिखित आदेश अभी भी आना बाकी है और सभी डिस्क्लोजर अभी भी इस लिखित आदेश से जुड़े हैं। डीएचएफएल स्टॉक को इस सप्ताह की शुरुआत में ही TRADING की पर-, परमिशन दी गई थी। इसमें 10% की बढ़ोतरी करने की बढ़ोतरी करने की भी इजाज़त दी गई थी। अकेले एनएसई पर 14 करोड़ शेयर की TRADING हुई और निवेशकों को 8 जून से 9 जून, 8 जून से 9 करोड़ शेयर की डिलीवरी भी, जिसका मूल्य 200 करोड़ रुपए क्लोज हुआ है। मतलब दोस्तों जो 8 जून को जब डिलीवरी उठी थी 9 करोड़ शेयर की, उसका जो वैल्यूएशन था मार्केट में वो 200 करोड़ रुपए का था, ठीक है। तो यहाँ पर सब चीज़ को अब क्या बात दोस्तों बंद कर दिया गया है अगर हम देखे जाए तो डीएचएफएल की तरफ से, ठीक है। तो यहाँ पर जो TRADING है वो दोस्तों 14 जून से मतलब कल से बंद होने वाली है डीएचएफएल के स्टॉक में। तो आप लोगों ने देखा दोस्तों कि कितनी बड़ी न्यूज़ हमें मार्केट में देखने को मिल रही है। तो बिल्कुल भी दोस्तों जो भी ट्रेडर्स है दोस्तों वो अब आप सावधान हो जाइए कि आप, आप लोगों को क्या करना है। और, और दोस्तों यहाँ पर अगर हम देखें परफॉर्मेंस DHFL के स्टॉक का, तो जैसे आप लोगों ने देखा, ठीक है, यहाँ पर ये, ये परफॉर्मेंस सोलह रुपये सत्रह पैसे पे दस परसेंट का सर्किट लगाया था, अठारह रुपये पचपन पैसे का क्लोजिंग प्राइस था, ठीक है, सोलह रुपये सत्तर पैसे का ओपन था, हाई भी वही था और लो भी वही देखने को मिला। लगभग अगर देखें तो इसमें जो वॉल्यूम था दोस्तों वो मात्र चौबीस लाख क्वान्टिटी का ही देखने को मिला लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो आप देख ही सकते हो। देन उसी के साथ साथ आप देखेंगे तो डिलीवरी पैटर्न क्या देखने को मिल रहा था, लगभग हंड्रेड परसेंट का, क्योंकि दोस्तों पूरी क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवरी उठा ली गई थी। कंपनी का इन्फॉर्मेशन की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों कंपनी के रिजल्ट तो थोड़े शानदार देखने को मिले थे, लेकिन दोस्तों कंपनी दिवालिया घोषित हो चुके थे। SHARE HOLDER पैटर्न की अगर मैं बात करता हूं तो उनचालीस दशमलव इक्कीस परसेंट का स्टेक प्रमोटर्स के पास था। और यहां पर यह भी देख सकते हो क्या प्रमोटर्स ने अपने स्टेक को गिरवी रखा, तो दोस्तों हाँ, जो हंड्रेड परसेंट स्टेक है वह पूरा यहाँ पर गिरवी रखा हुआ था। तो आप देख सकते हो दोस्तों कंपनी को अर्श से फर्श पे आने में काफ़ी समय नहीं लगा। लगभग दोस्तों एक से दो साल के अंदर अंदर कंपनी सात सौ रुपये पे ट्रेड कर रही थी, वो यहाँ पर आई और यहाँ पर आने के बाद आज मार्केट से ही बाहर जा रही। तो आप देख सकते हो दोस्तों कभी आप लोगों के साथ भी इस प्रकार का दुर्घटना हो सकता है मार्केट में। तो जिसके लिए हम यही बोलते हैं कि जो कंपनी के बारे में आपको पूरी एक एक चीज़ पता हो उसी चीज़ उसी कंपनी में आप इन्वेस्टमेंट करिए दोस्तों। ऐसे पेनी स्टॉक में आप बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट करिए। अगर आपको इन्वेस्टमेंट करने का शौक भी है दोस्तों तो आप हज़ार से दो हज़ार रुपये लगाइए, इससे ज़्यादा बिल्कुल भी मत लगाइए। जब ये पेनी स्टॉक का वैल्यूएशन मार्केट में बढ़ जाएगा, जब वहाँ पर जाके काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट कर देना, लेकिन जब इस प्रकार के पेनी स्टॉक से बिल्कुल भी दूर रहा करें। हम हर दम आप लोगों को दोस्तों क्वालिटी वाली कंपनियों के बारे में इन्वेस्टमेंट करते हैं डेली बेसिस पे, आप उनमें अपना तगड़ा पैसा लगाइए दोस्तों और अच्छा खासा मुनाफा उनमें आप छः महीने, एक साल, दस साल में निकाले, क्योंकि वो कंपनी आपको हर छः महीने के छः महीने डिविडेंड भी प्रोवाइड करती है, हर छः महीने के छः महीने बोनस भी देती है, स्प्लिट भी देती है, आप लोगों को हर दम दोस्तों वो खुश रखती है। तो आप लोगों को यही बोलूँगा कि जो मार्केट में अच्छी खासी वैल्यूएशन वाली कंपनी है आप उसमें इन्वेस्टमेंट करके बिल्कुल भी चलिए दोस्तों, ठीक है। तो ये अपडेट था दोस्तों DHFL के ऊपर, जो अब इसके ट्रेडिंग एरिया है वो पूरी तरीके से बंद हो जाएंगे कल की डेट में, ठीक है। तो अब ये अपडेट अगर आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि हम डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इंट्राडे की टिप्स एंड मार्केट अपडेट लाते रहते हैं। Thank you दोस्तों।